पेट्रोल डिजल दामों में विरद्धी को लेकर कांग्रस नेता बसंत मालपानी के नरत्यत्तु में शेहर में साइकल यातरा निकाली गई इस दोरान भाजपा की केंदर सरकार को जम कर कोशा गया हाई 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 परमोंति के गालों की दोरी आली है नागरिक इस बात को लेकर परिचान है कि जिस सरकार को हमने अच्छे दिन लाने के लिए चुना था आज उसी सरकार की वज़े से हमारे देश के नागरिकों को कापी बुरा समय देखना पड़ रहा है कांगरेस ने सोई से लेकर एरोप्लेन तक इस देश में आजादी के बात बनवाया लेकिन भारती जनता पारिटी की नरेन मोधी सरकार लगातार हर वस्तों की किम्तों में इजाबा कर रही है जिससे इस देश का नागरिक अपने देनिक जीवन को जीने में कापी असाई में सुस कर रहा है अपने आपको आज पेट्रोल और डीजल की किम्ते आस्मान चू रही है जिससे आज ये बड़ा फास्ट योग है हर आदमी चाहता है कि मोटर साइकल, कार और हेरो प्लेन से वो अपने सारे सुक सुईदा हासिल करके अपने काम जल्दी से जल्दी निप्टाए लेकिन डीजल और पेट्रोल में जो मुलिव रहती हुई है उससे इस देश के नागरिकों का सरकों पर चलना मुश्किल हो गया है नरेंद्र मोती जी जब इस देश में 2014 में चुनाव लड़ रहे थे तो उन्होंने कहा था कि जब भारती जन्ता पार्टी के सरकार अगर इस देश में बनी तो इस देश में राम राज जाएगा इस देश के हर नागरिक के अच्छे दिन आ जाएंगे इस देश के नागरिक के काते में 15-15 लाग रुबे आ जाएंगे लेकिन वो सारे जो उनके वागत है वो एक जुमले के रूप में साबित हुए उन्होंने इस देश के नागरिकों को एक लाली पाप मूह में दिया है आज हमने पेट्रोल और डिजल की मुल वरत्ती के विरोध में साइकल रेली इसी ने आयो जीत की है कि नरेन मोदी को प्रदार मंत्री बनाने के लिए इस देश के नागरिकों ने अपने मुक्त हरगा से उनको वोट दिया था लेकिन आज पुरे देश का नागरिका परेशान है कि किस आदमी को हमने वोट दिया मैं इस देश के नागरिकों से अमारे भाईयों से अपील करना चाहता हूँ कि वे पर चड़कर नरेंद मोदी की नीतियों का विरोध करें आने वाले समय में राहूल गांदी जी के नित्रत में इस देश में सरकार बने और राम राजी की स्तापना इस देश में हो सके और नीकी नीतिया मुर्दाबाद प्रती नीतियों क्रेंट अभाद में मुर्दाबर प्रतो पेट्रोल इसल स्थी नीतियों के इस देश चाह्ड़ कर दो कर दो